तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Education Lover में। तो फ्रेंड्स, इस समय तक आप लोगों ने Air Force एक्सवाई ग्रुप की भर्ती के रिगार्डिंग कितनी सारी वीडियोस को देख लिया होगा। उन वीडियोस में आपका एग्जाम डेट जुलाई, अगस्त, सितंबर और यहाँ तक कि अक्टूबर तक चला गया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बातें करूँगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो एक्चुअल में कब कंडक्ट कराया जाएगा और यह वन ईयर का सर्विस एक्सटेंशन किसको मिला है, क्यों दिया है Air force वालों ने अपने सभी एम्प्लॉय को वन ईयर का सर्विस एक्सटेंशन, इसकी भी बातें करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में एंड तक बने रहे, तब तक आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक शेयर जरूर कर दें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको कुछ रीशेड्यूल की हुई भर्ती दिखाता हूँ। जैसे कि यह एस एस सी जी डी की जो वैकेंसी है उसका भी नोटिफिकेशन आना बाकी है, परंतु एग्जाम डेट अगस्त में दे दिया गया है। उसके अलावा आप यह देखिए, आईबीपीएस जो एग्ज़ाम होता है उसकी जो वैकेंसी है वह रिशेड्यूल कर दी गई है अगस्त के लिए, यानी कि उसका जो एग्ज़ाम प्रीलिम्स का होगा वह अगस्त में होगा एग्ज़ाम। आगे आपको मैं दिखा दूं, D F C C I L की जो वैकेंसी है उसकी भी जो एग्ज़ाम डेट है वह रिशेड्यूल कर दी गई है सितंबर मंथ के लिए, सितंबर अक्टूबर मंथ के लिए रिशेड्यूल कर दी गई है। वही बात कर ले आपकी यूपीएससी की, तो यूपीएससी की वैकेंसी भी प्रीलिम्स की डेट आपकी अक्टूबर में बढ़ा दी गई है, यानी कि रिशेड्यूल कर दी गई है। यहाँ से आपको कंक्लूजन निकल के आएगा। देखिए, प्रीलिम्स की डेट भी अक्टूबर के लिए बढ़ा दी गई है। फिर वही बात कर ले कोस्ट गार्ड की, अगर Defence एग्जाम में आए तो कोस्ट गार्ड की बात कर ले तो जो अभी कोस्ट गार्ड का नोटिफिकेशन आया है उसके स्टेज वन के एग्जाम सितंबर में होने के चांसेस बताए गए हैं। स्टेज वन का एग्जाम मिड या एंड सितंबर में होंगे। मतलब अभी ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है जो एग्ज़ाम अगस्त में कंडक्ट कराने के रिगार्डिंग, अगस्त से पहले कंडक्ट कराने के रिगार्डिंग बात की गई हो, यानी कि जुलाई में कंडक्ट कराने के रिगार्डिंग बात की गई हो। वही आप बात कर ले S S R double A की, जिसमें केवल दस हज़ार कैंडिडेट का ही एग्ज़ाम होना था, उसमें भी अभी तक जुलाई में होना था, उसका भी अभी तक कोई अपडेट नहीं है, जो कि ऑफलाइन होना था। तो आप किस तरह से कह सकते हैं कि Air Force एक्स वाई ग्रुप का एग्ज़ाम जो होगा वो जुलाई मंथ में कंडक्ट करा दिया जाएगा। इवन जुलाई मंथ में भी कंडक्ट कराना होता उन लोगों को तो वो लोग अभी तक कोई ना कोई नोटिस जारी कर दिए होते। अभी तक उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी की गई है कि आपका एग्ज़ाम जुलाई में होगा, अगस्त में होगा, सितंबर में होगा। बस सब अनुमान लगा रहे हैं। लेकिन जो मैं आपको डेटा दिखाया उससे आपको लग रहा होगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो जुलाई में कंडक्ट नहीं होगा, अगस्त सितंबर में जा सकता है। वहीं बात कर ले अगर एफ कैट का एग्ज़ाम की, तो एफ कैट का एग्ज़ाम आपका अट्ठाईस, उनतीस और तीस अगस्त को शिफ्ट किया गया है, यानी कि शेड्यूल किया गया है। एफ कैट का जो एग्ज़ाम होता है, Air force का एग्ज़ाम है, वो अट्ठाईस, उनतीस और तीस अगस्त को शेड्यूल कर दिया गया है। तो कोई भी एग्ज़ाम आपके जुलाई में कंडक्ट नहीं हो रहे हैं, तो इसका मतलब आपके एग्ज़ाम जुलाई में कंडक्ट होने के चांसेस बहुत कम बन रहे हैं। फिर भी आप अपने प्रिपरेशन पे लग रहे हैं। अब बात आ जाती है कि अगर एग्ज़ाम अभी कंडक्ट नहीं होंगे तो सबसे बड़ा मुद्दा फैल जाएगा रैली भर्ती का, जिस कारण से एक सौ से प्लस कैंडिडेट ने जो इस बार जब Air force की ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को छोड़ दिया था। क्यों छोड़ा था, उसका वजह यह है कि उन लोगों ने अभी प्रेशर को ही नहीं झेला था। मार्क्स बेसिस पर, परसेंटेज बेसिस पर रैली भर्ती में तो चले गए थे, बिना फिजिकल के ज्वाइन तो कर लिए थे Air force, लेकिन मेंटल प्रेशर, फिर से वर्क प्रेशर कुछ को नहीं झेला था। यहाँ पे प्रेशर तो आप लोग झेलते हो, क्योंकि पहले रिटर्न की प्रिपरेशन करते हो, उसके बाद रिटर्न क्रैक करने के बाद फिजिकल की प्रिपरेशन करते हो, फिर मेडिकल में कोई पॉइंट ना आ जाए इसके लिए भी प्रिपेयर रहते हो। तो इसको कहते हैं प्रेशर को हैंडल करना। और ये लोग जो 150 प्लस कैंडिडेट थे, इन लोगों ने प्रेशर को हैंडल नहीं किया और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को छोड़कर भागा है, जिस कारण से Air force ने अपने सारे एम्प्लॉय को वन ईयर का एक्सटेंशन दे दिया। मतलब कहने का अर्थ सीधा सीधा इतना है कि उनके यहाँ पे वैकेंसी बहुत है तो वो वैकेंसी निकालेंगे ज़रूर, लेकिन आप लोगों को रैली से ही बचना है। वो वैकेंसी को बढ़ाएंगे, क्योंकि एक ईयर का एक्सटेंशन देने का मतलब है कि उनको यहाँ जो है सीटें खाली है। एक ईयर का एक्सटेंशन नहीं देते तो वहाँ पे क्या होता, सीटें वैकेंट हो जाती, तो कोई एम्प्लॉय ही नहीं बचते, तो Air force में वैकेंसी खाली है, परंतु वो लोग रैली ना निकाल दे, इससे बचना है। इसके लिए आपको अभी से ही तैयार रहना है, कैंपेन चलाना है और जो करना है मेल वगैरह कि रैली नहीं चाहिए हम लोगों को, हम लोगों को इंटेक वाली भर्ती ही चाहिए जो साल में दो बार कंडक्ट कराई जाती थी। क्योंकि रैली से देखा आपने बहुत बच्चों का नुकसान हुआ और वैसे बच्चे Air force पे चले गए जिनको अपना मेहनत का पता भी नहीं है कि मेहनत मैंने कितनी की है, बिना मेहनत के चले गए, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट छोड़कर चले गए। तो फिर यही एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो कि आपको देनी थी। तो मैं समझता हूँ आप वीडियो को अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।